यदि आपने अगर 10 क्रिकेट इस हफते देखा है तो आपको बूरियत लगी नहीं हो 24 गंटे में दो कमाल के मुकाबले हमें देखने को मिले लेकिन क्रिकेट की दुनिया में केवल ये दो मुकाबले ही नहीं भी कमाल की बाते रही हैं इन मुकाबलों से सम्मंदित इसके बाहर T20 विश्वकब के बारे में भी कमाल की ख़बर आई ही सफते उन सब चीजों पर बात करेंगे इस हफते के क्रिकेट न्यूज दिस वीक अट सोशल पर पर इस से पहले हम एपिसोड की शुरुआत करें चलिए सफते के एपिसोड की शुरुआते हासिक पार्तिया टीम की लॉड्स में जो जीत रही इस अफते उसे इसी शब्स से तोला जा सकता है और चुकि गेनबाजो का यहाँ पर जो कॉंट्रिबूशन रहा गेन के साथ तो था ही पर पल्ले के साथ जो कॉंट्रिबूशन रहा है इस मैच में वो याद रहेगा फैन्स को आने वाले कई सालों तक इशान शर्मा के सोला रन बहुत मुल्यवान थे जिस समय रिशाप बंद का विकेट किर गया था उस स्तिती में उन्होंने जो यह रन बनाए शहर वहाँ से मोहमत शामी और चस्परीद पुमरा की जो पार्टनर्शिप रही नवासी रनों की नौवे विकेट के लिए उसकी बंदान में तो कहीं न कहीं काफी जादा पेट्रियोटिक भी हो गयता है हमारे फैंस लेकिन परले के साथ साथ तो अपना काम किया है गेंड के साथ भी नौ और और एक गेंड बचते हुए इंगलेंड को ओल आउट कर दिया तो एक ऐसी स्थिती में जहां पर भारतिय टीम मैच हार सकती थी कई फैन्स डव्टीसी फाइनल को याद कर रहे थे वहां पर भी जल्दी विकेट कर गए थे आकरी दिन और उसके बाद न्यूजिलें ने टार्गेट चेस कर लिया था लेकिन यहां पर भारतिय टीम ने ऐसा नहीं होने दिया गेंड पाजों ने ऐसा नही नहीं कहीं फैन को क्रिकेट से जादा जो बातचीत हुई है और उसके लिए याद रहेगा शुरुआत इसकी हुई थी जस्परीद बुम्रा ने जब जीमी आंडर्सन को पाउंसर्स डाली थी अपने उस ओर में जिसमें तस गिंदे करवाई थी उन्होंने नो बॉल्स भी और उसके बाद फिर आखरी दिन जिस तरीके से उनका स्वगत किया इंग्लेंड की टीम में पाउंसर्स डाले उन्हें सर पर दो बार लगी गेंद उस आखरी दिन लेकिन फिर उन्होंने अपने शॉर्ट्स लगाने बगनी किये मोहमत शामी ने अटैक किया दोसरी और से औ और जब बदले बाज वापे शॉर्ट लगाएं बदले में तो उनकी भी तालीफ होती है और कुछ इसी तरीके का कॉंटेस्ट हमें इस मैच में देखने को मिला तो सीरीज तो अभी खत्म भी नहीं हुई है भारतिये फैंस ऐस्ट्रेलिया को याद कर रहे थे जहां पर अतिशबाजियां हुई है इन्हें आने वाले तीन टेस्ट मैचेज में भी एक्सपेक्ट कर सकते हैं सिर्फ एक नहीं दो कमाल के टेस्ट मैच देखने को मिले सफते इंगलेंड और भारत के बीच में लॉर्ड्स का टेस्ट मैच शुरू होने से बारा घंटे पहले सबायन पार्क में वेस्ट इंडीज और पाकिस्तान का पहला टेस्ट मैच दो मैच की सीरीज का पहला मुकाबला खत्म हुआ एक विकेट से वेस्ट इंडीज ने मुकाबला जीता पाकिस्तान को हराया और केमार रोच और जेडन सील्स आखरी दो बल्लिबास थे वेस्ट इंडीज की टीम के लिए पिछ पर और जैसे ही उनोंने मुकाबला जीता असान अली को जाके पहले कॉंग्राचुलेट किया चुकि दोनों ही टीमों ने कमाल का प्रदर्शन किया था इस मुकाबले में भी किमार रोज से जब मैच के बाद में पूछा गया कि आपका क्या एक्सपीरें मैच में तो ऐसे टेस क्रिकेट में दो ऐसे मुकाबले हुए जहां पर गेंदबाजों ने बढ़िया प्रदर्शन किया वेस्ट इंडीज और पाकिस्तान का में मुकाबला हमें याद रखना होगा एक लो स्कोरिंग मैच था और चाहे दो या तीन रन ही बनाये कोई वो कॉ मुकाबले हैं जहां से चार टीमें क्वालिफाइद हो के सूपर ट्रॉल में खेलेंगी उनके मुकाबले शुरू होंगे और से यई पर टीम से चुरूबर से शुरूबात होगी सूपर ट्रॉल के मुकाबलों की 10 और 11 नावंबर को होंगे दोनों सेमी फाइनल और आखिरकार 14 नावंबर को खिला जाएगा फाइनल भारतिये फैंस के लिए और पाकिस्तान के फैंस के लिए खास बात क्या है 24 अक्टोबर को दोनों टीमों का मुकाबला होगा सूपर ट्वल मुकाबला होगे दोनों की बीच में 13 भी बार तोनों टीमों अपस में मेडेंगी विश्व कप में 50 ओवर के विश्व को और 20 ओवर के मुकाबले मेला के अब तक भारत हारी नहीं है पाकिस्तान से लेकिन कही ना कही देखिए यह मौका तो है यह पकिस्तान के लिए और मौके आते रहेंगे और कभी ना कभी आप उनका लाम उठाके मुकाबला जीच सकते हैं ICC ने इस अगले साल होने वाले महिला विश्वकप के लिए जो कौलिफायर्स हैं उनकी डेट्स और वेन्यू जारी किये मतलब शेडियू लग तक नहीं आया है लेकिन आपको बता दिया गया है कि 21 नवंबर से 5 दिसंबर के बीच में यह मुकाबले होंगी जिनमें 10 टीमें भाग लेंगी इन 10 टीम होने से 3 टीमें अगले साल के विश्वकप के लिए कौलिफाय करीगी जो की न्यूजीलेंड में होगा चार मार्च से लेके 3 अपरेल के बीच में है काफी जादा एकसाइटमेंट है इसको लेके भी आपको याद होगा और मुझे देखिए बहुत अच्छे से याद होता है 2017 का विश्वकप फाइनल लॉर्ड्स के मैदान में जो बहुत नजदीकी मुकाबला रहा लेकिन अंत में भारतिय टीम हार गई उस मुकाबले और कमाल का मैच रहा था रेकॉर्ड तोड व्यूवर्श थी उस मुकाबले की और हम यही चाहेंगे कि अगले साल का भी जो यह टोर्णमेंट होने जा रहा है और यह काफी जादा रोमान्चक है उसी तरीके के उस फाइनल के तरीके के मुकाबले हम है देखने को मिले और अंत में भारतिय फैंस ही चाहेंगे कि जो मुकाबले हैं वो हमारे फेवर में रहे केवल हमारे फेवर में है और मतलब जो हमारे मुकाबले है वो हमारे फेवर में रहे जाते जाते बस आपको एक कहानी के बारे में बसाना चाओगा हर हफते क्रिकेट नियूज के सीनियर एडर ओविशेक मुखर जी हमारी वेबसाइट पर एक एडिटोरियल लिखते है रिवर स्कूप और इस हफते उन्होंने कहानी लिखी राशिद खान के बारे में और कैसे क्रिकेट को अपने तमाम बड़े शक्त राशिद खान उन सभी राशिद खान के लिए बचा के रखने चाहिए जो मुश्किल परिस्तितियों में अपना काम करते है इस समय अगर आप उन्हें देखेंगे तो खिलाडी से जादा आपको वो इंसान नजर आएंगे जो क्रिकेट की दुनिया से समवंदित सभी ख़वरों के लिए क्रिकेट न्यूस के साथ परे रहे हैं